हेलो स्टूडेंट, मैं पवन ममोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम नया एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें केमिस्ट्री के जो अभी लास्ट टू या थ्री ईयर में जो न्यूमेरिकल आए हैं उनका सॉल्यूशन है। क्वेश्चन हमारे इंग्लिश में लिखे हुए हैं, मैं उसका हिंदी ट्रांसलेशन कर दूंगा। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। आप जानते हैं कि हमारा जो सॉल्यूशन है और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है और केमिकल काइनेटिक है, तीनों में से न्यूमेरिकल आएंगे। तो हम तीनों के न्यूमेरिकल कवर कर रहे हैं जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है और एग्जाम में आए हुए हैं। Calculate the molarity of a solution containing five gram, five gram of NaOH in 450 ml of a solution. आपको मोलरिटी, मोलरता की गणना करनी है। 5 ग्राम NaOH को 450 ml विलयन में घोला गया। अगर ऐसा है तो V जो है वो कितना दिया है, 450 ml, वॉल्यूम दिया है 450 ml, ग्राम में मास दिया है तो WB जो सॉल्यूट है उसका ग्राम में द्रव्यमान दिया है 5 ग्राम, और NaOH का मॉलिक्यूलर मास जो होता है वो कैसे फाइंड करते हैं, 1 Na plus 1 O plus 1 H। और आप जानते हैं, अगर आपको कैलकुलेशन पहले से पता है, 1 इंटू ट्वेंटी थ्री होता है, 1 इंटू सिक्सटीन होता है और 1 इंटू 1 होता है, तो टोटल आ जाएगा 40 ग्राम। तो अगर 40 ग्राम आ गया तो ये हो जाएगा 40 ग्राम पर मोल। ये होता है मॉलिक्यूलर मास, अणुभार NaOH का। अब मोलरते, मोलरता के सूत्र की बात करते हैं, मोलरिटी के फार्मूले की बात करते हैं। तो मोलरिटी का जो फार्मूला है वो फार्मूला क्या होता है देखते हैं। M is equal to, मैं इसको राइट करता हूं नंबर ऑफ मोल्स और डिवाइड बाय वॉल्यूम। अगर वॉल्यूम लीटर में है तो ऊपर 1 आता है, अगर ये मिलीलीटर में हम यूज करें तो मिलीलीटर में अगर वॉल्यूम यूज करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 1000। इतना सिंपल सा 2 मार्क्स का क्वेश्चन आया हुआ है, बस आपको वैल्यू पुट करनी है। डब्ल्यू बी की वैल्यू, सॉल्यूट की वैल्यू 5 ग्राम डिवाइड बाय 40 इंटू 1000 और डिवाइड बाय 450, 0 0 कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर ये 9 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, ये 5 और यहाँ कितना आ जाएगा 2 टाइम्स। तो हमको m की वैल्यू मिलेगी 5 बाय एटीन और 5 बाय एटीन हम यहाँ से वैल्यू निकाल सकते हैं। 5 बाय एटीन की कितनी आएगी, तो 0.227। तो मुझे मिल गया zero point two seven, sorry two seven eight और ये आ जाएगा मोलर।
तो हमने डब्ल्यू बी का मान रख दिया, एम बी का मान रख दिया, एक हज़ार तो जो है और वी जो आयतन है <coughs> सॉरी उसका मान रख दिया, और ऐसा करने से हमको न्यूमेरिकल में वैल्यू मिल गई। अब उसको हम सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Find the molarity of pure water. Pure water की मोलरिटी फाइंड करना है, चाहे मोलरिटी आए मोललिटी आए, आपको ये क्वेश्चन ध्यान रखना है। प्योर वाटर है, इसका मतलब इसमें शुद्ध जल है, इसका मतलब इसमें न विलय है, न विलायक है, न विलयन है। तो हम ये बोलेंगे कि यही एक लीटर जो या प्योर वाटर जो है वही सॉल्यूशन है, वही सॉल्वेंट है, वही सॉल्यूट है। हम एजम्पशन ले लेंगे, let us assume that pure water is <clears throat> 1 litre और 1 किलोग्राम। तो 1 <clears throat> किलोग्राम हमने वाटर ले लिया, तो डब्ल्यू बी 1 किलोग्राम मतलब 1000 ग्राम हो गया। मॉलिक्यूलर मास ऑफ वाटर जो है वो 18 ग्राम हो गया पर मोल। और वॉल्यूम अगर मोलेरिटी फाइंड करना है तो वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम हो गया 1 लीटर। अभी मोलरिटी का फार्मूला राइट किया था हमने, 1 लीटर या 1000 एम एल हो जाएगा। W B by M B into 1000 और divide by V M L में। कुछ नहीं करना है, वैल्यू पुट करना है। यहाँ पर कितना आएगा 1000, नीचे वैल्यू पुट करता हूँ, 1000 डिवाइड बाय 18 इंटू 1000 और लास्ट में वी एम एल की वैल्यू भी कितनी है 1000। ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये आ जाएगा 500 और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा 9, 500 बाय 9 डिवाइड करेंगे तो हमको मिलेगा वैल्यू 55.555 मिलता जाएगा और ये हो जाएगा मोलर। अगर यही मोललिटी के लिए क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर डब्ल्यू ए आता है, वेट ऑफ सॉल्वेंट, और weight of solvent pure water solvent जो है वो भी प्योर वाटर है, सॉल्यूट भी वही है और सॉल्यूशन भी वही है, तो 1 के जी या 1 लीटर यूज़ करना पड़ेगा। अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो 1 लीटर यूज़ करेंगे और मास की बात करेंगे तो 1 किलोग्राम यूज़ करेंगे, लेकिन वैल्यू यही आएगी 55.56, वहाँ मोलर राइट करना पड़ेगा। नेक्स्ट थर्ड नंबर का क्वेश्चन लेते हैं। <clears throat> ये लास्ट ईयर का क्वेश्चन है 2020 20 का। 5.85 gram of NaCl dissolve in 250 gram of water, calculate the molality of a solution. ठीक है, तो मोललिटी फाइंड करना है आपको, गिवन है, क्या गिवन है, डब्ल्यू बी गिवन है। आपको क्वेश्चन पढ़कर समझ में आना चाहिए। पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम NaCl 250 ग्राम जल में घोला गया, मोले मोललता की गणना कीजिए। तो 5.85 ग्राम ऑफ NaCl dissolve है, तो सॉल्यूट जो हो गए वो उसकी वैल्यू हो गई 5.85 ग्राम। वॉल्यूम कितना है, टू, सॉरी वॉल्यूम की तो जरूरत नहीं है, मोललिटी फाइंड करना है। सॉल्वेंट का वेट कितना है, 250 ग्राम, तो 250 ग्राम यूज कर लिया। अब NaCl है तो NaCl का मोलर मास हमको फाइंड करना पड़ेगा, 1 Na plus 1 Cl। 1 Na कितने का होता है आप जानते हैं, 23 का, और Cl होता है 35.5 का, टोटल आ जाएगा 58.5। मोलरिटी का फार्मूला यूज करेंगे, molarity is equal to number of moles, और यहाँ आ जाएगा मॉलिक्यूलर मास, ये वेट ऑफ सॉल्वेंट। अगर ये ग्राम में है तो 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बस वैल्यू पुट करो, 5.85 gram divide by 58.5 into 1000 divide by 250। ये जीरो से कैंसिल हो गया, ये 4 टाइम्स कैंसिल हो गया। यहाँ पर देखिए पॉइंट के बाद 2 डिजिट है, यहाँ पर भी 2 डिजिट बना लेते हैं, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, ये इससे कैंसिल हो जाएगा 10 टाइम्स, तो हमको वैल्यू मिलेगी फोर बाय टेन, और फोर बाय टेन को हम राइट कर सकते हैं 0.4 मोलल। तो मोललिटी हो गई 0.4 मोलल। तो बहुत सिंपल से क्वेश्चन ये आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, कैलकुलेट द ऑस्मोटिक। ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होता है, पर थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना पड़ेगा आपको। Calculate the osmotic pressure of 5% solution of glucose at 27 degree centigrade. ये पिछले साल जब आया था 25 डिग्री सेंटीग्रेड से आया था, लेकिन 27 से भी आता है, तो हम 27 से इसका सॉल्यूशन देखेंगे। चलिए, कैलकुलेट द ऑस्मोटिक प्रेशर, आपको परासरण दाब की गणना करनी है। 5% ग्लूकोज के विलयन की परासरण दाब की गणना कीजिए जबकि ताप कितना हो, 27 डिग्री टेम्परेचर हो। आर की वैल्यू गिवन है। चलिए, ऑस्मोटिक प्रेशर का अगर हम फार्मूला देखें तो पाई होता है, pi is equal to C R T होता है। सी को हम राइट कर सकते हैं N by V R T, और एन को हम राइट कर सकते हैं W by M, number of moles, R T और यहाँ आ जाएगा वी। बस ये ध्यान रखना है, ये जो वी है ये लीटर में होना चाहिए। अगर हम ये वी मिलीलीटर में यूज़ करते हैं then मैं फार्मूला यूज़ करूँगा W B by M B, ये सॉलिड के लिए यूज़ करता हूँ, आर टी और 1000 और डिवाइड बाय क्या आ जाएगा वी, ये वी का में आएगा एम एल में, मिलीलीटर में। तो ये फार्मूला यूज़ होगा। मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि कौन सा फार्मूला कहाँ से आया, तो ये फार्मूला आपको याद करके रखना पड़ेगा। तो चलिए मैं फार्मूला यहाँ पर राइट करूँगा। <clears throat> क्या राइट करेंगे हम फार्मूले में, pi is equal to W B by M B R T by V और इंटू वन थाउजेंड। अब हमको डब्ल्यू बी क्या गिवन है? सर गिवन तो नहीं है, फाइव परसेंट है। फाइव परसेंट का मीनिंग है five gram N A C L, sorry five gram glucose dissolve है। परसेंट का मीनिंग यही है, हंड्रेड में कितना, तो हंड्रेड में कितना है, five gram N A C L dissolve है। वॉल्यूम की बात करते हैं तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, हंड्रेड एम एल। तो वन थाउजेंड से हमने इसीलिए मल्टीप्लाई किया क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम हम क्या यूज कर रहे हैं, एम एल में यूज करेंगे। टेम्परेचर, टेम्परेचर भी चाहिए और टेम्परेचर के लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा ये केल्विन में चाहिए, तो केल्विन के चेंज करने के लिए 273 से ऐड कर देंगे तो आ जाएगा 300 केल्विन। डब्ल्यू बी आ गया, आर की वैल्यू गिवन है, कितनी है आर की वैल्यू 0.0821, नहीं गिवन है तो आप मल्टीप्लाई कर सकते, ये याद रखना है इसको आर की वैल्यू को अगर नहीं गिवन है तो। टी आ गया, डब्ल्यू बी आ गया, आर आ गया, टी आ गया, M B molecular mass of glucose, तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है 180 ग्राम पर मोल। जिनको नहीं पता ग्लूकोज का फार्मूला आपको पता होगा, मैं यहाँ राइट करता हूँ C six H twelve O six. Carbon होता है सिक्स, तो सिक्स इंटू ट्वेल्व हो जाएगा, हाइड्रोजन ट्वेल्व इंटू वन हो जाएगा और ऑक्सीजन सिक्स इंटू सिक्सटीन हो जाएगा, तो टोटल आ जाता है वन एटी ग्राम। थोड़ा फटाफट बता दिया, वैल्यू पुट करते हैं। चलिए W B five gram, M B one eighty, R की value zero point zero eight two one, temperature three hundred, three hundred into one thousand divide by volume, volume कितना है hundred M L, one two three, तो वन टू थ्री, ये पॉइंट भी हटा दो तो कितना है one two three four, one two three four, one two one two, cancel out हो जाएगा। अब हमारे पास ये थ्री है, ये सिक्स टाइम कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर नीचे आ जाएगा सिक्स हंड्रेड और नीचे ऊपर आएगा five into eight twenty one. तो इसको यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, five into eight twenty one कितना आ जाएगा? फोर वन जीरो फाइव और डिवाइड बाय सिक्स हंड्रेड, तो डिवाइड बाय सिक्स हंड्रेड हमको एग्जैक्ट पाई की वैल्यू मिलेगी six point eight four ATM. कितनी मिलेगी? Six point eight four ATM. तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है और आईएमपी क्वेश्चन है, आता रहता है, ध्यान रखें। ये क्वेश्चन आया था, मैं थोड़ा सा इसको इधर कर देता हूँ, यहाँ जरूरत नहीं है उसकी। Find the order of reaction and unit of rate constant for the following reaction. ये रिएक्शन दी हुई है फोर और आपको बोला था रेट ऑफ रिएक्शन बताओ और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बताओ। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे बताएँगे? देखिए सबसे सिंपल क्वेश्चन था मेरे हिसाब से। ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में कुछ नहीं है, ये जो रेट लॉ है इसमें जो ऑर्डर है वही क्या होगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा। तो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितना है, एनओ की पावर शायद आपको दिख नहीं रहा, टू राइट किया हुआ है, तो यहाँ पर टू होगा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो पहले के लिए ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो जाएगा टू, दूसरे के लिए अगर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बोले तो ये जो कंसंट्रेशन की पावर है उनका सम है, तो one plus one order of reaction इसका फिर से कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। बस आपको यही लिखना था, order of reaction is two, order of reaction one plus one is two, इसमें ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, थ्री बाय टू। जो भी रेट ला राइट किया हुआ है ये रेट लॉ है, और इसमें ये जो पावर है ये पावर होती है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ये जो लास्ट है इसमें कुछ पावर नहीं है, मतलब वन पावर होगी, तो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो जाएगा वन। फोर नंबर का आया था, एक तो चीज़ ये पूछी थी दो नंबर में आपको ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, तो कुछ नहीं करना रेट लॉ में, ये रिएक्शन तो फालतू दी है, इसका कोई मतलब नहीं है, ये तो केवल आपको डराने के लिए दी हुई थी। आपको क्या करना है, ये जो रेट लॉ दिया है, दर समीकरण दिया है, इसमें जो सांद्रता की घात है उस घात को क्या कहा जाता है, अभिक्रिया की कोटि। तो यहाँ कोटि हो जाएगी दो, यहाँ कोटि हो जाएगी दो, समझ में आ रहा है, यहाँ दो लिखा है, एनओ की पावर दो तो दो हो गई, वन प्लस वन तो दो हो जाएगी, यहाँ थ्री बाई टू डायरेक्ट लिखा है और यहाँ कितना लिखा है, वन लिखा है, वन राइट किया हुआ है, तो यहाँ से आ गया ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अब पूछा है सेकंड कि इनकी रेट ऑफ रिएक्शन, ये जो यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट, तो रेट कांस्टेंट की यूनिट फाइंड करके बताइए। तो मैं आप केवल इनको हटा देता हूँ बाकी चीज़ों को और आपको एक एक सॉल्यूशन शो करता हूँ कि कैसे हम क्या फाइंड करेंगे रेट कांस्टेंट की यूनिट। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास था rate is equal to K N O to the power two था, हमको इस के की यूनिट चाहिए, तो इसकी यूनिट, रेट की यूनिट क्या होती है आपको पता होना चाहिए, mole per litre into second, याद होना चाहिए के। और इसकी यूनिट होती है मोल पर लीटर और यूनिट क्या हो जाएगी टू। कंसंट्रेशन की पावर, ये कंसंट्रेशन की यूनिट होती है मोल पर लीटर और उसकी पावर टू है। बस हमको कुछ नहीं करना है, यहाँ से मोल पर लीटर की एक पावर कैंसिल हो जाएगी, लीटर इधर आ जाएगा, मोल नीचे आ जाएगा, तो यूनिट ऑफ के यूनिट ऑफ के क्या होगी, तो यूनिट ऑफ के हो जाएगी लीटर ऊपर, मोल अपॉन में है तो ऊपर लाएँगे तो माइनस वन, और क्या आ जाएगा सेकंड भी इनवर्स। तो इसको मैं ऐसे राइट करता हूँ, देखो क्या राइट करूँगा मैं, इसको राइट करूँगा mole inverse into litre into second inverse. ये फर्स्ट की भी यही होगी और सेकंड की भी यही होगी। कैसे देखो, फर्स्ट आ गया आपको समझ में, सेकंड की राइट करते हैं। सेकंड में क्या है, सेकंड में कुछ इस टाइप से दिया था, rate is equal to K और कुछ concentration to the power one, कुछ concentration to the power one, मतलब सांद्रता की घातें अलग अलग दी थी हमको। ये भी सांद्रता है, ये भी सांद्रता है, तो यहाँ पर यूनिट क्या लिखेंगे, mole per litre into second. यहाँ के आएगा, यहाँ क्या आ जाएगा मोल पर लीटर, यहाँ भी क्या आ जाएगा मोल पर लीटर। ये एक पावर कैंसिल हो जाएगी, लीटर ऊपर मोल नीचे, तो दोनों की यूनिट सिमिलर आएगी, mole inverse litre into second inverse. अब इसको मैं थोड़ा सा इरेज करता हूँ। नेक्स्ट थर्ड वाले की हम यूनिट देखेंगे। थर्ड वाले में भी केवल इक्वेशन देखना है आपको, ये इक्वेशन है, तो देखो क्या है, रेट के और जो भी कंसंट्रेशन है उसकी पावर थ्री बाय टू है। यूनिट राइट करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा mole per litre into second, ये फिक्स है, के की यूनिट फाइंड करना है। और यहाँ पर आ जाएगा mole per litre to the power three by two. बस थ्री बाय टू को हम क्या राइट करें, ये आना चाहिए। Three by two is equal to one into one and half, भाई डेढ़ है, one point five, three by two मतलब, तो उसको हम वन और वन बाय टू राइट कर सकते हैं। वन तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बचा हाफ प्योल, और लीटर ऊपर चले जाएगा, मोल कहाँ जाएगा नीचे, तो यूनिट क्या आ जाएगी, यूनिट ऑफ के इज क्या आएगा, mole to the power minus one by two, litre to the power one by two और सेकंड माइनस वन, तो यही रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फिफ्थ वाला, सॉरी फोर्थ वाला, उसको सॉल्व करते हैं अपन। उसमें कुछ भी नहीं है, रेट के और concentration to the power one है, मतलब ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। यहाँ पर राइट करेंगे mole per litre into second, यहाँ के और यहाँ आ जाएगा mole per litre, mole per litre से कैंसिल, तो क्या आ गया, unit of K is only second inverse या वन बाय सेकंड, याद रखेंगे। ये पूछा जाता है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए यूनिट रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है, second inverse are one by second. तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था, आया था, इजी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा टिपिकल है, न्यूमेरिकल सॉल्व करना पड़ेगा इसमें। तो अब हम देखते हैं क्या क्वेश्चन है। द कंडक्टेंस, आपको चालकता दी है एक मोलर, मोलरता पर जीरो दशमलव जीरो दो पाँच मोलर, मतलब एक कंसंट्रेशन दिया है zero point zero two five molar methanoic acid का, और उस मेथेनोइक एसिड के कंसंट्रेशन पे जो कंडक्टेंस है वो कितना है, 46 है। मतलब ये वैल्यू है लैम्डा एम की एट कंसंट्रेशन सी, और वैल्यू कितनी है 46.15 siemens centimetre square mole inverse, ये वैल्यू दी है। अब आपको पूछा है डिसोसिएशन कांस्टेंट फाइंड करना है, एक अल्फा और एक dissociation, degree of dissociation alpha और एक डिसोसिएशन कांस्टेंट के फाइंड करना है। ये 3 मार्क्स में क्वेश्चन आया था। अब देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करते हैं। अगर आपको याद है तो अल्फा का जो फार्मूला होता है, अल्फा इज इक्वल टू, हमने पढ़ा था एप्लीकेशन ऑफ कोलरास लॉ, ये फार्मूला होता है lambda M at concentration C and divide by lambda M at infinite dilution और जीरो कंसंट्रेशन। अब हमको लैम्डा एम कंसंट्रेशन सी पर गिवन है, लैम्डा एम सांद्रता सी पर दिया हुआ है 46.15। रिमेनिंग क्या है, हमको जो नहीं पता है वो लैम्डा एम जीरो नहीं पता है, लैम्डा एम इन्फिनिटी नहीं पता है, तो उसके लिए दो वैल्यू दी है। देखो लैम्डा जीरो एच आयन की सांद्रता, एच आयन की चालकता दी है, कितनी दी है 349, तीन सौ उनपचास दशमलव छः पाँच। और क्या दिए, और मेथेन फॉर्मेट आयन जो है, फॉर्मेट आयन की भी कंडक्टिविटी चालकता दी है, कितनी दी है 54.6 शायद, या और यूनिट सेम रहेगी। तो पहले हम क्या करेंगे, मेथेनोइक एच सी ओ ओ एच की कंडक्टेंस फाइंड करेंगे। तो कैसे फाइंड करेंगे, ये एच आयन, केटायन और एनायन दोनों के कंडक्टेंस को ऐड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा मेथेनोइक एसिड का कंडक्टेंस एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन। कुछ नहीं करना है, वैल्यू पुट करना है। 349.65 है शायद, 65 या 6 है, 5 भी नहीं है। ओके, प्लस 54.6, दोनों को ऐड कर लेता हूं मैं फटाफट, तो कितना होगा देखते हैं। 349.6 प्लस 54.6 मुझे मिल जाएगा 404, पॉइंट टू एड करना है, इजीली कर सकते हैं। जब ये आ जाएगा तो इस फार्मूले को यूज़ करेंगे हम, और इस फार्मूले को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, हम अल्फ़ा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। देखिए अल्फ़ा कैसे फाइंड करें, मैं थोड़ा सा यहाँ अल्फ़ा के लिए वैल्यू राइट करता हूँ। आपको पुट करना है lambda at concentration C divide by lambda M at zero dilution. Alpha is equal to lambda concentration C पर कितनी वैल्यू रखता है, तो वैल्यू रखता है 46.15 और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा 404.2। बस इसको डिवाइड करना है, तो डिवाइड में थोड़ा सा जल्दी कैलकुलेशन के लिए मैं यूज़ कर लेता हूँ। 46.15 डिवाइड 404.2, तो हमको अल्फ़ा की वैल्यू मिलेगी 0.114। ये अल्फ़ा की वैल्यू आ गई। जब आपने अल्फ़ा की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया है, अल्फ़ा कैलकुलेट हो गया है, तो फिर क्या करेंगे हम, अल्फ़ा कैलकुलेट अगर हो गया है तो हम के की वैल्यू फाइंड करेंगे। अब के के लिए एक सिंपल सा फार्मूला है, मैं इसको रफ कर देता हूँ, हटा देता हूँ, और क्या वैल्यू फाइंड करेंगे, के की वैल्यू। के तो हम निकाल भी सकते हैं, कैसे निकालते हैं, इलेवन में पढ़ा था, पर आपको याद रखना है ये वैल्यू होती है alpha square C divide by one minus alpha. इसमें बस वैल्यू पुट करेंगे। अल्फा स्क्वायर है, मीनिंग है कि 0.114 into 0.114। कंसंट्रेशन गिवन है, तो कंसंट्रेशन कितना गिवन है, मुझे कंसंट्रेशन याद नहीं है, शायद 0.025 था, ठीक है। तो 0.114 इंटू 0.114 और यहाँ 0.025 जो भी वैल्यू दी थी मुझे ध्यान नहीं है और स्क्रीन से हट भी गया, और 1 माइनस क्या हो जाएगा 0.114। बस इसको अगर हम सॉल्व कर लेंगे तो जो भी वैल्यू आएगी वो किसकी वैल्यू होगी, के की। तो इस टाइप से इस न्यूमेरिकल को हम सॉल्व कर सकते थे। आप बैक जाकर वैल्यू देख सकते हैं। नेक्स्ट जो है बहुत सिंपल न्यूमेरिकल है, पढ़ने में अगर देखें तो बहुत बड़ा लग रहा है। The resistance of a conductivity cell containing 0.001 molar KCl at 298 Kelvin is 1500 ohm. आपको एक सेल का प्रतिरोध दिया है, रेजिस्टेंस दिया है 1500 ओम, 1500 ओम दिया है। उस सेल में एक सॉल्यूशन भरा है 0.001 मोलर, तो उसका जो रेजिस्टेंस आया वो कितना है, 1500 मोल। और क्या दिया है, कंडक्टेंस दिया है। कंडक्टेंस कितना दिया है, तो कंडक्टेंस गिवन है 0.146 into ten to the power minus three siemens centimetre inverse. यहां से पता चलता है कि ये के की वैल्यू है यूनिट से। तो कंडक्टेंस, स्पेसिफिक कंडक्टेंस दिया है और आर दिया है, और आपसे पूछा है व्हाट इज सेल कांस्टेंट। तो आप जानते हैं कि R is equal to rho L by A होता है, और इस एल बाय ए को हम बोलते हैं सेल कांस्टेंट। इसकी वैल्यू फाइंड करना है हमको। लेकिन ये जो रो है वो किसके इक्वल होता है, वन बाय के के। तो रो अगर वन बाय के के इक्वल होता है, rho is equal to one by K होता है, तो यहां पर वैल्यू पुट कर देंगे एल बाय ए, ये फाइंड करना है बस। ये के इधर चले जाएगा तो L by A is equal to K into R. और इससे न्यू-, सरल न्यूमेरिकल क्या होगा, इससे इजी कुछ नहीं है। के की वैल्यू पुट कर दो 0.146 into ten to the power minus three, और आर की वैल्यू कितनी है, 1500। मल्टीप्लाई करना है और सॉल्व करना है केवल, तो इजी काम हो जाएगा। अगर पॉइंट हटाओ तो ठीक है, नहीं तो 1 2, तो यहाँ से 2 चले गया, माइनस वन बचा। अब हमको क्या करना है, एल बाई ए की वैल्यू लाना है, तो इसमें किससे मल्टीप्लाई करना है, 0.146 into ten to the power minus one और 15। ये ten to the power minus one का मीनिंग क्या होता है, वन बाय टेन। देखो जरा, ये 2 टाइम्स और ये 3 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, ये 2 टाइम्स इधर कैंसिल हो जाएगा, तो 0.073 इंटू थ्री। तो वैल्यू ले आते हैं अपन zero point zero point zero seven three into three, तो हमको मिल गई वैल्यू 0.219 सेंटीमीटर इनवर्स। कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना था 0.073 में 3 का, थ्री थ्री जा नाइन होता है, सेवन इंटू थ्री ट्वेंटी वन होता है, तो 0.219 आ गया। इजी आ गया, बहुत आसान, कोई टफ नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगले दो क्वेश्चन हैं ये सॉल्यूशन के और बहुत टफ क्वेश्चन है।
ये जो क्वेश्चन है काफ़ी कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन है, फिर भी हम देखते हैं, इजीली समझ में आएगा आपको। ये हेनरी's लॉ पर डिपेंड करता है। हेनरी's लॉ क्या कहता है आपको पता होगा, जो P है वो K H into X B के इक्वल होता है। पार्शियल प्रेशर जो है गैस का वो मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और प्रोपोर्शनल साइन हटाते तो हेनरी कांस्टेंट आ जाता है। नाइट्रोजन गैस को वाटर में पास किया है, नाइट्रोजन गैस को पानी में प्रवाहित किया है, तो नाइट्रोजन गैस के कितने मिली मोल घुलेंगे, डिसॉल्व होंगे एक लीटर वाटर में। पानी एक लीटर है तो उस एक लीटर में नाइट्रोजन के कितने मिलीमोल डिसॉल्व होंगे, हमको मिलीमोल फाइंड करना है। Number of millimole of nitrogen, nitrogen के मिलीमोल जो एक लीटर पानी में घुलेंगे। पार्शियल प्रेशर दिया है, the partial pressure of nitrogen is 0.987 atm and the value of Henry constant is 76.48। हो सकता है ये वैल्यू लिखने में थोड़ी बहुत मिस्टेक हो गई हो, लेकिन क्वेश्चन आपको आना चाहिए कि मेन उसका वैल्यू क्या है, मतलब उसका थीम क्या है, उसका थ्योरेटिकल वैल्यू थेरी क्या है, ये समझ में आना चाहिए। कैसे सॉल्व होगा, वैल्यू तो हमको जो देंगे हम सॉल्व कर लेंगे। तो पार्शियल प्रेशर गिवन है, तो पार्शियल प्रेशर कितना गिवन है, 0.987। के एच भी गिवन है, के एच कितना गिवन है, 76.48 और इंटू एक्स बी। तो हम इजीली एक्स बी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं 0.987 और ये अपॉन में चले जाएगा तो 76.48। मैं थोड़ा सा कैलकुलेशन कैलकुलेटर यूज कर लेता हूँ जल्दी कैलकुलेशन के लिए। तो 0.987 डिवाइड बाय 76.48 और यहाँ पर मुझे मिला 0.0129, 0.0129। ये है मोल फ्रैक्शन, मोल प्रभाज आया, किसका आया, नाइट्रोजन गैस का। और आप जानते हैं कि एक्स बी जो है वो किसके इक्वल होता है, N B divide by N A plus N B. पहले हमको फाइंड करना है एन बी की वैल्यू, हमें number of moles of nitrogen चाहिए, हमारे पास एक्स बी है, क्या एन ए है? दो चीजें मैं बता रहा हूं, एन ए फाइंड करना। एन ए क्या होते हैं, number of mole of solvent, विलायक के मोलों की संख्या। विलायक के मोल कैसे पता करेंगे, विलायक पानी है, वाटर है, वन लीटर है, वन लीटर पानी जो है वन किलोग्राम पानी के इक्वल होता है, और वन किलोग्राम मतलब वन थाउजेंड ग्राम। और आप जानते हैं पानी का मॉलिक्यूलर मास 18 होता है, इसको सॉल्व करने पर आपको ये भी पता है कितना आएगा, 55.56। तो number of moles of water हो गए 55.56। पानी के मोलों की संख्या ये हमने साइड में निकाल के रख दी। एक बात ये। दूसरी बात, हम डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए Na plus N B को नियरली Na के इक्वल एजम्पशन ले लेते हैं डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए। बस ऐसा किया कि हमको एन बी डायरेक्ट मिल जाएगा। देखो एक्स बी की वैल्यू कितनी है, zero point zero one two nine is equal to N B, और एन ए की वैल्यू कितनी है अभी बताई हमने, fifty five point five six. इधर मल्टीप्लाई चले जाएगा तो एन बी की वैल्यू कितनी आ गई, zero point zero one two nine into fifty five point five six. बस उसमें मल्टीप्लाई कर दो तो multiply five fifty five point five six is equal to zero point seven one, zero point seven one seven. ये है number of moles of solute, number of moles of solute जो डिसॉल्व है किसमें, वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन। पर आपको मिली मोल पूछा है और मिली मोल के लिए तो हम यहाँ राइट करते हैं number of millimole of nitrogen. कुछ नहीं करना, इसको zero point seven one seven को वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे और वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो सेवन वन सेवन आ जाएगा। ठीक है, एक बार मैं कैलकुलेशन देख लूं कि मैंने जो कैलकुलेशन किया zero point zero one two nine into fifty five point five six, तो ये आ गया जीरो पॉइंट जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी सेवन वन सेवन। तो ये क्वेश्चन आया था टू मार्क्स के लिए, तो काफ़ी टिपिकल क्वेश्चन था पर आ गया था। इसी के जैसा ये भी क्वेश्चन है, सिमिलर क्वेश्चन है। Henry law constant for CO two, CO two के लिए हेनरी लॉ कांस्टेंट मतलब के एच की वैल्यू गिवन है, ये उसके आर में आया था, और कितना है one point six seven into ten to the power eight है। ठीक है, calculate the quantity of CO two in five hundred M L of soda water. अब वाटर यहाँ कितना दिया है फाइव हंड्रेड एम एल, तो उसके नंबर ऑफ मोल्स हम फटाफट फाइंड कर लेते हैं, फाइव हंड्रेड डिवाइड बाय एटीन, तो जितना आया था उसका हाफ आ जाएगा। फिफ्टी फाइव आया था, fifty five point five six, तो फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव सिक्स का हाफ कर लेते हैं, तो कितना होगा fifty five point five six divided by two equal to twenty seven point seven eight. तो नंबर ऑफ मोल्स तो हमको वाटर के मिल गए। फिर से हमको क्या बोला है, पार्शियल प्रेशर गिवन है टू पॉइंट फाइव एटीएम। बस यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना था, ये जो है पास्कल में गिवन है और ये एटीएम में, तो इसको हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा टू पॉइंट फाइव इंटू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो मैं कन्वर्ट करके बताता हूँ, टू पॉइंट फाइव ये एटीएम में है, इसको अगर आपको वायुमंडल में, इसको आपको काय में बदलना है, पास्कल में बदलना है, तो one point zero one into ten to the power five अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये पास्कल में आ जाएगा।
तो ये पास्कल में आ गया, ठीक है। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 2.5 इंटू 1.01 कितना आ रहा है, 2.52। तो P आ जाएगा 2.525 into ten to the power five pascal. बस फिर से फार्मूला लगाएंगे, Henry, according to Henry P is equal to क्या आएगा, के एच एक्स बी, और एक्स बी की वैल्यू फाइंड करना है तो P में किससे डिवाइड कर देंगे, के एच से। P की वैल्यू कितनी है, 2.525 into ten to the power five divide by 1.67 into ten to the power eight. ये पावर तो कैंसिल हो गई, टेन टू द पावर कितनी रिमेनिंग रह जाएगी, 3। बस इसको डिवाइड कर लो, तो 2.525 को डिवाइड करेंगे किससे, 1.67 से, हमको वैल्यू मिलेगी 1 पॉइंट, एक्स बी की वैल्यू कितनी आई, 1.511 तो 2 लिख लेते हैं अपन, और into ten to the power कितना आ जाएगा, माइनस थ्री। तो ये आ गया number of moles, sorry mole fraction of solute. और मोल फ्रैक्शन आ गया तो अभी हमने राइट किया था, एन बी फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, एक्स बी एन टू क्या आ जाएगा, एन ए। एक्स बी कितना आया, 1.512 into ten to the power minus three, और इसमें मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, 27.78 से। हमको इस क्वेश्चन में नंबर ऑफ मोल्स नहीं पूछे तो फिर क्या पूछा है, नंबर ऑफ मोल्स नहीं पूछे तो पूछा क्या है, हमको पूछा है क्वांटिटी, मतलब उसका वेट बताना है। तो ये तो आ जाएंगे नंबर ऑफ मोल्स। अगर मोल्स आ गए और आपको वेट पूछा है तो मोल्स से वेट कैसे फाइंड करते हैं, तो मोल जितने भी आएंगे उसमें मॉलिक्यूलर मास से आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। और सी ओ टू का मॉलिक्यूलर मास 44 ग्राम होता है, तो यहाँ पर ये जो भी आ जाएगा वैल्यू उसको मल्टीप्लाई करके रख देंगे और उसमें 44 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको एग्जैक्ट आंसर मिल जाएगा। तो एक अच्छा क्वेश्चन है, उसके जैसा ही क्वेश्चन है, सिमिलर है, बस इसमें कैलकुलेशन और ज़्यादा है। नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे, वहाँ मिली मोल पूछा, यहाँ क्वांटिटी पूछी है, तो हमको लास्ट में मॉलिक्यूलर मास से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, अणुभार से गुणा करना पड़ता है, और वो अणुभार कितना होता है, 44 होता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, इसकी जरूरत है भी नहीं अब हम। First order reaction is 90% complete in 40 minute. एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया 90% पूर्ण होने में 40 मिनट का समय लेती है, तो आपको इसके अर्ध आयुकाल की गणना करनी है। चलिए फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए हम इंटीग्रेशन इक्वेशन राइट कर सकते हैं, two point K is equal to two point three zero three by T log initial concentration divide by concentration at time t और यहाँ आ जाएगा बेस टेन। ये इक्वेशन राइट करेंगे। फिर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए K is equal to zero point six nine three और divide by T half one two. ये इक्वेशन वन है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, ये इक्वेशन सेकंड है, ये इंटीग्रेशन इक्वेशन है और ये हाफ लाइफ टी हाफ की इक्वेशन है। अब दोनों में के की वैल्यू के से स्टार्ट हो रहा है, ये वैल्यू कहाँ से स्टार्ट हो रही है, के से, यहाँ पर के है, दिख नहीं रहा आपको तो यहाँ मैं राइट कर देता हूँ के इज इक्वल टू, ओके दिखने लग गया, K is equal to two point three zero three, okay K is equal to two point three zero three, ये वैल्यू है। अब दोनों के हैं तो हमें इक्वेशन वन और टू को इक्वल कर देंगे, बराबर कर देंगे, और बराबर कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा zero point six nine three divide by T half is equal to two point three zero three by T log A by A minus X. और A by A minus X क्या होता है, ए इनिशियल कंसंट्रेशन होता है और A minus X after time T के बाद का कंसंट्रेशन है, सांद्रता है, ए प्रारंभिक सांद्रता और ए माइनस एक्स कुछ समय के बाद की सांद्रता है। यहां से इसको सॉल्व करना है तो टी को इधर राइट करता हूं, देखो जरा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ये टी हाफ कहाँ चले जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये कहाँ चले जाएगा डिवाइड में जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, और यहाँ आ जाएगा लॉग, यहाँ आ जाएगा ए और ए माइनस एक्स, बस यहाँ बेस टेन है। जब आप फ्री रहो तो इसको सॉल्व कर लेना, मैं आपको सॉल्यूशन बता देता हूँ। इसको सॉल्व करने के बाद हमको वैल्यू मिलेगी T is equal to three point three three T half log A by A minus X base ten पर। बस सॉल्व कर लिया हमने दोनों इक्वेशन, ये वैल्यू आ गई। तो हम तो ये लिखेंगे फर्स्ट के लिए, मतलब फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए integration equation, first order reaction के लिए टी हाफ, दोनों को इक्वल करके ये सब राइट करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट ये भी राइट, राइट कर सकते। और एक बार राइट कर भी ली तो हम डायरेक्ट ही इस वैल्यू पर आ जाएंगे। और आपको एक बात और ध्यान रखना है, थ्री पॉइंट थ्री थ्री को हम टेन बाई थ्री लिख सकते हैं। Three point three three is equal to ten by three. Calculation ऐसे हो जाएंगे। देखो जरा, आपको टाइम दिया है कि नाइन्टी परसेंट कंप्लीट होने में टाइम कितना लग रहा है, फोर्टी मिनट। ओके, इसको मैंने क्या बोला, टेन बाई थ्री राइट कर लो, हो गया। टी हाफ आस्किंग है, पूछा है, लॉग इनिशियल कितना सौ, हंड्रेड मान लेंगे, बचा कितना है नाइन्टी परसेंट कंप्लीट हो गई तो रिमेनिंग कितना होगा, तो कुछ नहीं करना, यहाँ पर नाइन्टी कंप्लीट हो गई तो रिमेनिंग टेन है और बेस टेन, ये इससे कैंसिल हो गया। अब जानते हैं लॉग टेन बेस टेन पर वैल्यू वन होती है, इसको देखो ये कैंसिल, ये इधर चले जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा, यहाँ टी हाफ बचा और यहाँ आ जाएगा वन, क्योंकि लॉग टेन बेस टेन वन होता है। और हमको टी हाफ की वैल्यू कितनी मिल गई, ट्वेल्व मिनट।
तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ट्वेल्व, ये पूरा क्वेश्चन हमेशा ऐसे ही आता है, बस चेंज क्या होता है, फोर्टी इसको फिफ्टी लिख देगा, इसको थर्टी लिख देगा, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर वैल्यू पुट करना है और इजीली हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आज का ये जो हमारा न्यूमेरिकल सेशन था ये आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपके पास कोई ऐसा न्यूमेरिकल है जिसका सॉल्यूशन आपके पास नहीं है या आपको समझ में नहीं आया तो बिल्कुल हमें कमेंट करके बताएं। Thank you.